आरक्षण तब तक जरूरी है जब तक हिंदुस्तान भारत में ग्रोथ, इकोनॉमिक ग्रोथ इतना ना हो जाए कि आरक्षण मांगने वाले आरक्षण मांगना छोड़। उचित जाति और जनजाति का उचित विकास आर्थिक, राजनीतिक, सामाजिक नहीं हुआ। मुख्यमंत्री Nitish Kumar तो इस बात को 2005 से भली भांति जान रहे हैं कि ये अविकसित समाज का ये वर्ग अविकसित है।
हम्म।
अगर पिछले सत्तर वर्ष में सब कुछ ठीक तरीके से चलता तो आज इसकी कोई आवश्यकता ही नहीं पड़ती।
हम्म।
आज जाति जनगणना की आवश्यकता नहीं थी,
करना चाहे जदयू करना चाहे भाजपा करना चाहे तो किसको फायदा होगा?
वो नहीं कर सकते, कुछ फायदा उनको नहीं होने जा रहा है।
किसी को फायदा नहीं होगा।
इसमें निश्चित रूप से देखिए तो अच्छे शक्तियों को फायदा। इस इशू पर जातीय जनगणना करा लेने से और ये आरक्षण से निश्चित रूप से नीतीश लालू को वोट बढ़ेगा।
हाँ। दोस्तों देखिए, अभी हम मौजूद हैं Patna High Coart के बड़े अधिवक्ता बसंत कुमार चौधरी जी के साथ में। हम बात कर ले कि बिहार में जब जातीय जनगणना की रिपोर्ट आनी थी तो काफ़ी इन्होंने इन्होंने बहस किया था जातीय जनगणना की रिपोर्ट पर। देखिए, बात करें कि जातीय जनगणना की रिपोर्ट बिहार में आ गई। अब रिपोर्ट आने के बाद क्या बिहार में Dalit पिछड़ों अति पिछड़ों को क्या कुछ फायदा होगा, इससे क्या फायदे होंगे, इस पे इस पे बात करेंगे, क्या प्रभाव पड़ेगा। सर स्वागत कर, स्वागत करना चाहेंगे।
धन्यवाद।
सर, जिस तरह से जातीय जनगणना की रिपोर्ट जब कोर्ट में आई, बातचीत चली, तो आपने काफ़ी लंबा प्रयास किया, इस पे बहस किया।
हाँ, मैं जातीय जनगणना के पक्ष में था और इस नीति पर जब High Coart में बहस चल रही थी तो मैंने व्यक्तिगत अपने निजी स्तर पर हस्तक्षेप करके जातीय जनगणना के पक्ष में बहस किया था, क्योंकि मेरा मानना था कि अगर ये एक मांग है, लोगों के अंदर में एक संशय है, एक दुविधा है, तो वो दूर हो जाए और राज्य सरकार के पास हर जातियों की आर्थिक परिस्थिति, राजनीतिक परिस्थिति, उनकी शिक्षा के बारे में, सामाजिक स्थिति के बारे में जानकारी होना आवश्यक है, उचित योजना बनाने के लिए, उचित नीतियों को बनाने के लिए।
जी। हम्म, हम्म, जी। हम्म। सर, एक सवाल हो जाता है कि आखिर जाति जनगणना की रिपोर्ट पे आपने काफ़ी बहस किया था, तो फिर आखिर लोग जानना चाहते हैं कि जाति जनगणना की रिपोर्ट आखिर क्यों ज़रूरी है, उससे क्या फ़ायदे होंगे लोगों को?
देखिए, जातीय जनगणना के आंकड़ों के बाद लोगों को फ़ायदा होना इस बात पर निर्भर करता है कि सरकार इस आंक इन आंकड़ों का कैसे उपयोग करती है।
हम्म।
क्योंकि आज के पहले भी मोटे तौर पर लोगों को मालूम था कि बिहार में किस जाति की कितनी संख्या है, मोटे तौर पर।
हम्म, पहले भी जन हम्म।
पहले भी जानकारी थी कि दलितों की संख्या में इजाफा हुआ है चूँकि उनके बीच जन्म दर ज़्यादा है, मुसलमानों की संख्या बढ़ी है चूँकि उनके बीच भी जन्म दर जहाँ बच्चों का जन्म दर ज़्यादा है।
हम्म। जी।
करीब करीब पिछड़ों में बहुत कम जातियां हैं जिनके जन्म दर में भारी गिरावट आई हो, करीब करीब जन्म दर ज़्यादा ही था।
हम्म। हम्म।
इसलिए ये कोई भी अर्थशास्त्री या कोई भी समाजशास्त्री, डाटा जानने वाला, स्टैटिस्टिक्स जानने वाला इस बात को जानता था।
जी।
मैं भी जानता था कि किस जाति की क्या संख्या है। जहाँ तक अति पिछड़ों का सवाल है, हम तो 15-20 वर्ष से हम लोग बोल रहे हैं कि अति पिछड़ों की संख्या 30% से ऊपर है, जिसमें मुसलमान अति पिछड़े भी मिले हुए हैं।
अच्छा। हम्म।
इसलिए ऐसी बात नहीं मैं मानता कि जानकारी के अभाव में विकास नहीं हो पा रहा था, दलितों का विकास अब तक नहीं हुआ।
हम्म।
मैं मानता हूं कि अब तक उचित विकास नहीं हुआ, 70-75 वर्षों के बाद जो होना, मैं मानता हूं, मैं मानता हूं कि अति केवल Dalit ही नहीं, Dalit शब्द भी अब नहीं बोलना चाहिए, अनुसूचित जाति और जनजाति का उचित विकास आर्थिक, राजनीतिक, सामाजिक नहीं हुआ है।
मानते हैं ना अभी तक विकास नहीं हुआ। हम्म।
आरक्षण के बावजूद जो होना चाहिए वो नहीं हुआ, अति पिछड़ों का भी नहीं हुआ।
अच्छा। जी। हम्म।
ये तो सर्वमान्य जानकारी थी। और वर्तमान सरकार और ख़ास करके मुख्यमंत्री Nitish Kumar तो इस बात को 2005 से भली भांति जान रहे हैं कि ये अविकसित समाज का ये वर्ग अविकसित है।
हम्म।
इस बार एक नई बात उजागर हुई कि बिहार में विकास इतना कम हुआ है कि सवर्ण जातियों में भी गरीबों की अच्छी खासी संख्या है।
हम्म। अच्छा।
सबसे दबंग, सबसे संपन्न मानी जाने वाली भूमिहार जाति में 26-27% लोग गरीब हैं, माने 6000 रुपया से कम की आमदनी है।
हम्म। अच्छा।
ये नई बात उजागर हुई।
हम्म।
इसका संबंध सीधे बिहार राज्य के ग्रोथ रेट से जुड़ा हुआ है कि बिहार राज्य में औद्योगिकरण का नहीं होना, बिहार राज्य में धंधों का विकास बहुत बड़े पैमाने पर नहीं होना, 45 लाख मजदूरों का यहाँ से पलायन होना, ये सब बात तो अंडर डेवलपमेंट को ही सिद्ध करती है।
हम्म। जी।
और अंडर डेवलपमेंट कभी भी इसको विकास और बढ़ाने का कोई एजेंडा, पॉलिटिकल एजेंडा नहीं रहा है।
हम्म। सर, ये कहने का मतलब था कि मतलब जाति जनगणना की रिपोर्ट आई तो रिपोर्ट के बाद Dalit अति पिछड़ा का जो समाज है, जिनको आप आप खुद बता रहे हैं कि उन लोगों में अब विकास नहीं आया, विकास नहीं हो पाया, अभी तक नहीं हो पाया, तो रिपोर्ट के बाद क्या लगता है कि इन पे क्या प्रभाव पड़ेगा?
एक प्रभाव तो पड़ गया। ये रिपोर्ट आने के कुछ ही समय के अंदर अनुसूचित जाति का आरक्षण 20% कर दिया गया, जो पहले 16% था।
हम्म। हम्म।
तो एक फ़ायदा तो तुरंत हो गया, 4% बढ़ गया।
हम्म।
जनजाति का 2% हो गया, जो 1% था, लालू जी ने 1% कर दिया था।
हम्म। हम्म।
अति पिछड़ों का 25% आरक्षण कर दिया गया, पिछड़ों का भी 18% आरक्षण किया गया।
हम्म।
तो तात्कालिक फ़ायदा तो मिला है, इसे कोई आ, साफ देखने वाला आदमी जो अंधा नहीं है वो अस्वीकार नहीं अस्वीकार नहीं करेगा।
हम्म। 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 जी सर, एक सवाल कि इस बात को आप भी मानते हैं कि मतलब देश में अभी भी जातिवाद है?
कैसे इनकार किया जा सकता है?
जातिवाद से लोग शोषण भी, शोषण हो रहा है नहीं कि
आज तो हम सोशल सोशल मीडिया पर तो हम आज जातियों के बीच में जो विमर्श चलता है तो बहुत निचले दर्जे का विमर्श चल रहा है, गाली गलौज चल रही है।
हम्म। हम्म।
तो कैसे नहीं माने कि आज यहाँ जाति पात है?
छोटी बड़ी जातियां हो रही है कि बड़ी जाति है,
हाँ, आज आज छोटी जातियाँ भी, छोटी नहीं कहेंगे, Dalit या अनुसूचित जातियाँ, वो अपर कास्ट को गालियाँ दे रहे हैं।
लोग तो कहता है कि छोटी जाति का। हम्म।
अपर कास्ट भी उनको डराता है, धमकाता है।
हम्म।
बहुत जगह उनके घर आज भी घर जला दिए जाते हैं, उनको विस्थापित कर दिया जाता है। आज भी आज भी दलितों के प्रति दुर्व्यवहार पूरे भारत के स्तर पर हो रहा है।
हम्म।
तमिलनाडु में भी हो रहा है। वहाँ ब्राह्मण नहीं करते हैं तो बनियार करता है, वहाँ ब्राह्मण नहीं करते हैं तो थेवार करता है,
अच्छा। हम्म। हम्म।
मध्य प्रदेश में कुर्मी करता है, गुजरात में भी कोई पट्टेदार, कोई मराठा, कहीं कहीं जाट करते ही हैं। सब जगह तो ब्राह्मण नहीं है, अब ब्राह्मण उतनी संख्या में भी नहीं है।
हम्म।
लेकिन ये जो दुर्व्यवहार है, जुल्म करना, ये जो प्रवृत्ति है किसी भी धनी व्यक्ति की, किसी भी सत्तावान व्यक्ति की एक प्रवृत्ति होती है अपने से छोटे को दबाना।
हम्म।
और प्रजातंत्र का यही काम है कि इस प्रवृत्ति को मिनिमाइज किया जाए, जीरो कर दिया जाए, कि सोचे भी नहीं कोई कि हम किसी से ज़्यादा ताकतवर हैं, हम किसी से ज़्यादा मजबूत हैं, हम उसको निरादर कर दे सकते हैं।
हम्म।
निरादर करने की हिम्मत नहीं, किसी विचार ही नहीं आना चाहिए दिमाग में।
हम्म। सर एक सवाल की जातीय जनगणना की रिपोर्ट रिपोर्ट के बाद ये ये जो समाज है जो कई सालों से पीछे पिछड़े हुए हैं, इन लोगों को राजनीतिक फायदा क्या होगा?
जहाँ तक अनुसूचित जाति और जनजाति का सवाल है, उनके लिए तो आरक्षण है, उनका तो सीट आरक्षित है विधानसभा में भी और संसद में भी।
जी। हाँ। हम्म।
तो उनको फ़ायदा यही होगा कि नौकरी में ज़्यादा जाएंगे।
हम्म।
और निश्चित रूप से निश्चित रूप से जातीय जनगणना में जो पिछले छः महीना में जो विमर्श हुआ समाज में, High Coart ने स्टे कर दिया पहले, उसके बाद उसको हुआ कि ये नहीं करने दिया जा रहा है, बात सुप्रीम कोर्ट गई, फिर वहाँ से लौट के High Coart आई और High Coart में तीन चार दिन बहस चले, अखबारों में रोज़ इस बात की चर्चा होती थी।
राजनीतिक रूप से मजबूत होंगे। हम्म। हम्म। हम्म।
इससे एक पॉलिटिकल कॉन्शसनेस बढ़ा, थोड़ा ज़रूर कुछ ही डिग्री बढ़ा हो, लेकिन बढ़ा है, इसका फ़ायदा हुआ है।
हम्म।
और इस इससे कोई पार्टी खुश ना हो कि उसको ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है।
हम्म। हम्म।
इस इस जाति जनगणना के आंकड़ों के आने के बाद मैं उम्मीद करता हूं कि एक लोकतांत्रिक चेतना बढ़ेगी और जनता की तरफ से दबाव पैदा होगा।
हम्म। हम्म। सर ये जानना चाहेंगे कि आखिर जाति जनगणना जब हुई, जब होने की बात कही गई तो कुछ लोगों ने इसका विरोध किया, जबकि आपने आपने अभी कुल मिलाकर अभी जो जितनी बातें आपने कही तो मतलब समर्थन ही किया कि जाति जनगणना की रिपोर्ट होना, जाति जनगणना होनी चाहिए, ठीक है।
हम्म,
लेकिन लेकिन प्रधानमंत्री जी भी इस पे कह रहे थे कि जाति जनगणना की मतलब रिपोर्ट जो आई वो गलत है, जाति से जाति जनगणना की रिपोर्ट रिपोर्ट करवाना जातिवाद है।
तो ये मानते हैं कि मतलब कि नहीं होना चाहिए, फिर होना क्यों क्यों नहीं होना चाहिए जो लोग कह रहे हैं?
अगर अगर पिछले सत्तर वर्ष में सब कुछ ठीक तरीके से चलता तो आज इसकी कोई आवश्यकता ही नहीं पड़ती।
हम्म।
आज जाति जनगणना की आवश्यकता नहीं थी।
हम्म।
लेकिन मैं ये सवाल पूछना चाहता हूँ कि विश्व में ऐसा कोई देश है जहाँ विभिन्न समूहों की संख्या वहाँ की सरकार को नहीं मालूम है? अमेरिका सबसे ज़्यादा डेमोक्रेटिक कंट्री है, लेकिन आज सरकार को मालूम है कि वहाँ गोरे कितने हैं, वहाँ काले कितने हैं, अश्वेत, काले नहीं बोलना चाहिए, वहाँ अश्वेत कितने हैं, वहाँ हिस्पैनिक्स कितने हैं।
जी। हम्म। अश्वत्थ।
हिस्पैनिक्स लैटिन अमेरिका से जो भाग के आ जाते हैं उनको हिस्पैनिक्स कहा जाता है।
जी।
हिस्पैनिक्स कितने हैं, वहाँ चीनी कितने हैं, वहाँ कोरियाई कितने हैं, वहाँ कितने भारतीय लोग बस गए हैं। आज एक परसेंट पॉपुलेशन वहाँ का भारतीय है।
हम्म।
तो जनसंख्या तो जो डेमोग्राफी को जानने के लिए जनसंख्या तो जाननी ही चाहिए। और अगर आपके देश में, आपके समाज में विभिन्न मूलों के, विभिन्न जाति के लोग हैं तो जानने में हर्ज क्या है?
जाति के लोग लोग हैं।
जाति के बारे में तो सब जानते हैं एक दूसरे के बारे में।
आप जानवरों की गिनती करवा रहे हैं तो फिर इंसान की गिनती
आपके आप पड़ोसी अपना जब हम लिखते हैं चौधरी तो लोग समझ जाते हैं कि चाहे तो अनुसूचित जाति होगा या ऊपरी जाति होगा।
हम्म। ये फिर
कोई मिश्रा लिखता है तो शर्मा शर्मा लिखता है, पांडे लिखता है तो तुरंत लोग समझ जाते हैं। तो कोई तो आज चीफ जस्टिस प्राइम मिनिस्टर से लेके एक अदना सा चपरासी तक कोई तो अपनी जाति नहीं छिपा रहा है।
जाति तो इस देश की सच्चाई तो है। हम्म।
तो ये हिपोक्रेसी, ये पाखंड दिखलाना कि जात पात खत्म हो जाए, खत्म हो गया, इसी के चलते होगा, मैं इसे नहीं मानता।
हम्म। हम्म। हम्म।
अन्यथा मैं नीतीश समर्थक नहीं हूँ, मैं लालू समर्थक बिल्कुल नहीं हूँ, ले भाजपा के समर्थक भी नहीं हूँ मैं, मैं तीनों पार्टियों के खिलाफ हूँ।
हम्म। भाजपा के समर्थक। हाँ। हम्म।
मैं अपनी बात करता हूँ, मैं नहीं मानता हूँ कि आज एक भी पार्टी बिहार में है, ये एक भी पार्टी नहीं है हिंदुस्तान में जिसको मैं ज्वाइन करने के लायक समझ रहा हूँ।
एक लहर होने के नाते जो समुचित होने चाहिए। अच्छा।
लेकिन <coughs> नीति ठीक थी तो मैंने नीतीश का सपोर्ट किया।
अच्छा, नीति ठीक थी तो मतलब होना चाहिए जो जनहित में बात।
हाँ, अगर पहले वो बोलते थे कि हम तीन डिसमिल ज़मीन हर एक आवास विहीनों को देंगे, फिर मांझी ने कहा कि पाँच डिसमिल देंगे, फिर नीतीश जी भी ने कहा कि हाँ हम भी पाँच डिसमिल देंगे, तो हम उनकी मदद में उनके कोर कमेटी के सदस्य बन गए।
हाँ हाँ। देंगे। हम्म। हम्म।
हम लोगों ने खूब इसके लिए काम किया, लेकिन जब उन्होंने नहीं किया तो फिर उनसे लड़ गए कि आप तो ज़मीन दे नहीं रहे हैं, हम तो अब कहीं मिला नहीं।
अच्छा। हम्म। बिल्कुल पटल पे नहीं मिल रहा है सर सब।
मैं जानता हूँ कि आज भी पैंतीस लाख चालीस लाख परिवार बिहार में भूमिहीन नहीं, आवासहीन है।
भूमिहीन है, आवासहीन है।
भूमि तो सबको नहीं अब हो सकता है, सबको एक एक बीघा ज़मीन नहीं दिया जा सकता है, लेकिन घर तो चाहिए ही।
हाँ। घर तो चाहिए सबको।
<laughs> इसलिए कि घर आज के तारीख में मौलिक अधिकार बन गया है।
हम्म।
आवास जो है मौलिक अधिकार है।
हम्म।
तो मौलिक अधिकार जब सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि 2017 में कि आवास, शिक्षा ये सब मौलिक अधिकार है, तो अब घर तो मिलना ही चाहिए। और हमने इसके लिए काफ़ी प्रयास किया। रोहतास में मैंने सैकड़ों लोगों को ज़मीन दिलवाया, High Coart में रिट याचिका फ़ाइल करके, और काफ़ी जगहों पर हम लड़ाई कर रहे हैं।
अच्छा।
लेकिन आज भी बिहार में सबसे ज़्यादा आवास विहीन लोगों की संख्या है, जिसमें निश्चित रूप से अस्सी प्रतिशत सत्तर प्रतिशत अनुसूचित जाति के लोग हैं और तीस प्रतिशत से ज़्यादा अति पिछड़े के समाज के लोग।
हम्म। जी। एक एक सवाल कि सर इसमें कहा जाता है कि जन जाति जनगणना की जब रिपोर्ट आई तो अगड़े पिछड़ों की मतलब ये जो बातें कही गई तो लोग कह रहे थे कि पिछड़ों की मतलब जो जो, जो S C S T O B C के लोग हैं इनको ज़्यादा फ़ायदे होंगे और जो स्वर्ण जाति के जो लोग हैं उनको कम फ़ायदे होंगे, कोई मतलब नहीं इससे जाति जनगणना की रिपोर्ट से।
जातीय जनगणना के बाद तो आज बिहार में दस प्रतिशत का आरक्षण अगड़ी जाति को दिया गया, अगड़ी जाति को भी मिल गया।
अगड़ी जाति को भी मिला। हम्म।
अगड़ी जाति में और अन्य लोगों में विभाजन तो लोगों के मन में है।
हम्म।
आज बिहार में कम से कम नक्सल आंदोलन के बाद आज हम बिहार में अकेले घूमते हैं सब जगह, हमारे मित्र सभी जातियों में हैं, हमको तो कहीं कोई अपमानित नहीं करता है। और मैं नहीं मानता हूं कि निचले जाति के लोग जो हैं वो कभी एज ए मास मूवमेंट अपमानित किए हों अगड़ी जाति को, मैं ऐसे नहीं मानता।
हम्म। हम्म। हम्म।
आज तक आज तक नहीं हुआ है बिहार में, आज तक बिहार में नहीं हुआ है।
अभी तो हाँ, अभी तो अभी जनरल अभी जनरल कैटेगरी में।
आरक्षण के आरक्षण के इशू पर अगड़ी जाति के लोगों ने गलती की थी आज से आज से तीस वर्ष पहले, जब उन्होंने आरक्षण का ओबीसी आरक्षण का जो विरोध किया था वो एक गलती थी।
हम्म। हम्म। गलती थी।
और आज भी जो लोग विरोध कर रहे थे वो गलती कर रहे थे। और ये भी मेरा एक कारण था आरक्षण गिनती के जनगणना के पक्ष में आने का, कि कम से कम सवर्ण जातियों में कोई तो खड़ा हो और सही बात बोले, ताकि समाज में जो मनमुटाव हो जाता है, वैमनस्यता हो जाती है अनावश्यक, उसे ख़त्म किया जाए।
हाँ। जी। हाँ। हम्म।
ये भी ये भी मेरा एक उद्देश्य है।
हम्म, क्योंकि अगर आरजेडी करना चाहे, जदयू करना चाहे, भाजपा करना चाहे तो किसको फायदा होगा?
वो नहीं कर सकते, कुछ फ़ायदा उनको नहीं होने जा रहा है इसमें।
किसी को फायदा नहीं होगा।
निश्चित रूप से देखिए तो अच्छे शक्तियों को फ़ायदा होगा। जो राजनीतिक शक्तियां हैं जो अभी सत्ता में नहीं हैं, लेकिन वो ज़मीन के पर काम कर रहे हैं, अपने अपने स्तर पर काम कर रहे हैं, अपनी अपनी ताकत से काम कर रहे हैं, उनको एक अच्छी राजनीति के लिए गुंजाइश बनेगी।
हाँ। पार्टी की बात कर ले सर, बिहार में
पार्टी में इस केवल इस इशू पर जातीय जनगणना करा लेने से और ये आरक्षण से निश्चित रूप से नीतीश लालू को वोट बढ़ेगा, बढ़ेगा निश्चित रूप से।
हाँ। बढ़ेगा।
आरक्षण से फायदा हुआ ना,
हाँ।
किसी का चार परसेंट बढ़ गया, किसी का एक परसेंट बढ़ गया, किसी का पच्चीस परसेंट आ गया, तो निश्चित रूप से फायदा तो होगा इस गठबंधन को।
एक एक लास्ट सवाल हमारा होगा कि आरक्षण आखिर कब तक जरूरी है? आरक्षण क्यों खत्म भी करना जरूरी है?
आरक्षण तब तक जरूरी है जब तक हिंदुस्तान भारत में ग्रोथ, इकोनॉमिक ग्रोथ इतना ना हो जाए कि आरक्षण मांगने वाले आरक्षण मांगना छोड़ दें।
जातिवाद कैसे खत्म होगा? क्योंकि जातिवाद अगर खत्म होता है तो
जातिवाद तब तक खत्म नहीं होगा जब तक सामाजिक स्तर पर शिक्षा और स्वास्थ्य और आर्थिक स्तर पर ग्रो, ग्रोथ जो रोजगार पैदा करे, ये दोनों में गति नहीं आएगी तब तक ये जो जातीय वैमनस्यता है, अलगाव है, जो जात का जो सतही रूप है, जात बिल्कुल सतही रूप है, सतही रूप है, वो सुपरफिशियल है, वो चमड़ा चमड़ा में भी नहीं है, चमड़ा के रंग में भी जाति नहीं लिखा है, यहाँ पे है, दिमाग में है, मानसिकता है, वो खत्म होगी आर्थिक ग्रोथ से ही और सोशल डेवलपमेंट से।
हाँ। रोजगार, ग्रोथ, रोजगार, वो सत्य है सर। हम्म। मानसिक मानसिकता में आर्थिक रूप जी जी। चलिए, तो हमने इस मुद्दे पे बात किया। पटना के High Coart के बड़े अधिवक्ता हैं, इन्होंने साफ तौर पे कहा कि जिस तरह से बिहार में जाति जनगणना की रिपोर्ट आ रही थी तो एक बड़ी बह, बड़ी बहस इन्होंने High Coart में किया था। लेकिन अब बात कर ले कि बिहार में जिस तरह से जाति जनगणना की रिपोर्ट आई, कुछ लोग कह रहे थे, यहाँ तक कि देश के प्रधानमंत्री भी कहा कि ये जातिगत जनगणना करके देश में जातिवाद करना चाहते हैं। कुछ लोगों ने जाति जनगणना की रिपोर्ट जब आई तो विरोध कर रहे थे कि आंकड़े गलत आए। और हमने जब बात करा इनसे कि जब अब जब जाति जनगणना की रिपोर्ट आई तो किन जातियों को कितना फायदा होगा, आखिर जाति जनगणना की रिपोर्ट से किनको सामाजिक तौर से फायदा होगा, किनको राजनीतिक तौर से क्या फायदे होंगे, ये तमाम सारी हमने बातचीत किया। और मूलतः हमने ये बात किया कि आखिर जाति जनगणना की रिपोर्ट के बाद बात दूसरी बात आती है आरक्षण। तो आरक्षण कितना जरूरी है, किसको क्यों जरूरी है और क्यों जरूरी होना चाहिए, तमाम सारे हमने बातचीत किया। बाकी आपको बातचीत कैसी लगी, अपनी प्रतिक्रिया हमारे साथ साझा जरूर करिएगा।